जिन से आप प्रोच्साहन प्राथ कर सकते हैं आपके पीचे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो रॉल्ड मर्डल माने जाते हैं सिक्यर लाइफ में दिल्ली में जब भी इवोल होता है कोई बड़ा प्रोग्राम होता है तो आप लोग अपने पूरे प्रोवांचल इलाके का प्रतिज़ुद करते हैं और दिल्ली में सब लोग जो यहां पर नहीं आये हैं वो सोचते हैं कि पता नहीं गाजीपूर, आजमगर्ड, बनारस, आसपास के इलाके पता नहीं आपे कितने समर्द्धी होगी लेकिन जब वो यहां पर आते हैं उनमें से कुछ लोग तो देखते हैं उतनी समर्द्धी नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी जोस है जुनून है और जिसके बल पर आप सब लोगों ने सिक्याओ लाइफ में एक बहुत भी बड़ा मकाम हासिल किया है जिन्होंने किसी भी प्रेशानी को सामने नहीं आने दिया अपनी तरक्की के आड़े नहीं आने दिया जिन्होंने हमेशा आपको मोटिवेट किया जिन्होंने हमें मोटिवेट किया जिन्होंने दिल्ली में जाकर आप लोगों का प्रदिनुत किया जिन्होंने आप सबको हमेशा लीड किया जिनसे मैं परसनली बहुत ज़्यादा प्रभावित हूँ और आप सभी भी मुझे खुसी होती है आज उनको स्टेज पर आमत्रित करने में और मैं चाहूंगा कि आप लोग सभी खड़े होकर इस जवरस पर सुनाइटटी का स्टेज पर स्वागत करें Please welcome Mr. Shamsundar on the stage Please welcome Mr. Shamsundar on the stage The diamond from Pro Launcher Come on guys आप सभी का इस इवाल्व इंडिया इन वार्ट आप सभी का इस इवाल्व इंडिया इन वारानसी में हार्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों सबसे पहले मैं अपने उस सिनियर का वेलकम करना चाहता हूँ जो आज इस कासी की पावन पवित्र धर्ती पे देलही से चल कर आगर हम सभी को कृतात करने के लिए आए हुए हैं जो हम सब को मोटिवेट किये मिश्ट मिश्टर दीपक जी उनके साथ में आए हुए मिश्टर सुनिल मारी आई है जिसका कोई जबाब ही नहीं है मिश्टर प्रबीन चौधरी दोस्तों आपने हमारे बीग बॉस को सुना कुछ हम भी सर जी हमारे बोल गए कि प्राबलम के साथ जो घुटने टेक देते हैं वो सफल नहीं होते हैं लेकिन जो प्राबलम को घुटना टेका देते हैं वो सफल हो जाते हैं तो आज घुटना प्राबलम ने टेका है मैंने नहीं टेका है इसलिए मैं आपके सामने हूँ दोस्तों मुझे कुछ अपने बारे में कहना चाहता हूँ सर जी बोले जिन्दगी एक क्रिम लाइफ क्या होती है सवा तीन करोण सत्तावन हजार का नेटवर्ग अभी ये बहुत कम है इससे भी बहुत आगे जाना है जाना है सर जी वीनस होकर आये हैं लेकिन अगले प्रोग्राम में हम सर जी को वीनस के रुप में नहीं देखना चाहते हैं दोस्तों मरकरी के रुप में देखना चाहते हैं लेकिन ये तबी संभव है जब हम सभी मिलकर एक साथ एक आवाज में एक सिस्टम में काम करेंगे तब ही संभव हुआ है और वो सिस्टम आपके सामने मौजूद है जिसका नतीजा वीनस डबल डायमंड डायमंड रूबी एमरल्ड टोपाज पर्ल गोल्ड चिल्वर बहुत सारी हस्तियां यहाँ पर विराजमान है जो आपके सामने बिलकुल आई अपना परदर्शन भी करी दोस्तों कुछ मैं अपना बाइग्राउंड बताना चाहूंगा आपको आज से पांच-शे साल पहले की बात है मैं बहुत ही पूर फेमिली से बिलांग करता हूं मेरे पिता जी हाई स्कूल के छातर थे वो हाई स्कूल से आगे नहीं पड़ पाए लेकिन उनकी ख्षाइश थी कि हमारे बच्चे बहुत अच्छे अच्छी एजुकेसन ले लेकिन हमारी घर की माली हालत बहुत ही खराब थी पैसे नहीं घर में हुआ करते थे जिसकी वैसे हम बहुत अच्छे स्कूल में नहीं पड़ पाए सर जी बोले कि आज हमारे स्कूर लाइफ एडवाजर के बच्चे अच्छे हिंदुस्तान के स्कूलों में पड़ते हैं लेकिन हम प्राइमरी स्कूल में ही पड़े हैं लेकिन प्राइमरी स्कूल वाला भी आपके सामने खड़ा है अगर है तो इस बिजनस की वैसे खड़ा है मैंने गाओ के प्राइमरी स्कूल से सिच्छा ली लेकिन मेरी भी तमन्ना होती थी कि थोड़ा सहर की स्कूल में भी फड़े हैं लेकिन इतफाग था कि हमारे पास पैसे नहीं हुआ करते थे लेकिन नालेज एक ऐसी चीज है जो आपको बहुत आगे ले जा सकती है मैंने गौर्मेंट इंटर कालेज में एक्जाम दिया था S-Class पास करने के बाद हाई स्कूल में नाम लिखाने के लिए मैंने एक्जाम पास किया नाइंथ में एडमिशन हुआ और दोस्तों हमने हाई स्कूल उस जमाने में करी जब UP बोर्ड बहुत ही सक्थ हुआ करती थी जैसा कि आप जानते हैं कि 92 में मात्र 14% रेजल्ट बना था उस टाइम हमने हाई स्कूल पास करी थी दोस्तों घर की हालत अच्छी नहीं होने के नाते हमने हाई स्कूल में ही टीशन पढ़ाना शुरू कर दिया था और टीशन से अपना कुछ खर्च निकाल लेते थे प्लस स्कूलर्शिप मिल जाती थी हमारा खुद का खर्च चलता था दिरे दिरे हम अपने घर में भी दो पैसे देना शुरू कर दिये थे हमारी टीशन पर पकड़ अच्छी बनती गई इस पकड़ का नतीजा था कि हम इंटर में बहुत अच्छी कोचिंग खोल लिये कोचिंग चलती रही इंटर के बाद हमने ब्यसी करना शुरू किया ब्यसी में हमारी कोचिंग और बढ़िया हो गई लेकिन दोस्तों इसी बीच में एक हमारे साथ हाथसा हुआ हमारे माताजी की तबियत बहुत ज्यादा खराब हो गई हुआ यूँ कि उन्हें ब्लट कैंसर हो गया आप जैसा कि जानते हैं कि किसी को ब्लट कैंसर हो जाता है तो घर के सारी जमिन जादा तक बिख जाती है पैसे का क्या काना मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ लाश्ट में उनकी डेट हो जाती है दोस्तों हमारी माताजी की तरही के कुछी दिन बाद हमारे पिताजी की तबियत खराब हो जाती है और उनको भी कैंसरी हुआ था कुछ दिन बाद ज्यादा नहीं मातर दो महीने बाद पिता जी की भी डेट हो जाती है और इस हमारे माता पिता के डेट में हमारे उपर तीन लाख रुपे का बोज हो गया था साथ में हमारे पास जो कुछ जमीने थी वो भी गिरिवी पड़ी हुई थी अब मैं कोचिंग से इस सारे करज को उतार नहीं पा रहा था लेकिन एक पड़ा लिखा इंसान होने के नाते हमेशा एक दिमाग में रहा था कि कोई ऐसा काम मिल जा जहां से मैं सारे करज को पूरा कर सकूँ मालिक की दया हुई एक बंदे ने एक रास्ता दिखाने के लिए मुझे इन्वाइट किया जैसा कि आप सभी को इन्वाइट किसी ने किया होगा मुझे भी किया मैंने भी अपने एक दिन का समय दिया और ट्रेनिंग सेंटर पे गए ट्रेनिंग देखे जैसा कि सभी लोग पहली बार अगर ट्रेनी देखते हैं तो बड़े मोटिवेट रहते हैं, मैं भी मोटिवेट था, रिजन था कि मेरे पास तीन लाग रुपे गालज परस जमीन गिरवी, मुझे लगा कि यह सारे कर्ज मेरे यहां से भरे जा सकते हैं, चुकि मैं दिन रात म करूं तो कैसे करूं। लेकिन मैंने एक रीस्क आथ लिया, जैसे कि मान साब ने कहा कि आपको फैसले लेने ही पढ़ेंगे, मैंने भी यह फैसला लिया, वह फैसला था मैंने करझ लिया, और शिकोरलाइब को ज़ॉइन किया। दोस्तों जॉइन किया बड़ा अजीव सा लगता है आपके साथ सिनियर भी होते हैं जुनियर भी होते हैं बड़ा अच्छा लगता है काम करने में लेकिन मेरे साथ एक बहुत बहुत ही अजीव घटना गड़ी है मैंने जब सेक्योर लाइप को जॉइन किया तो जस्ट उसके दो दिन बाद ही जिस सिनियर ने मुझे जॉइन कराए था मैं अपना डीडी खुद बनवाय था कोरियर उसको कोरियर भी खुद ही किया और कोरियर करके मैं जैसे ही वापस आ रहा था वो मेरे सीनियर बिल गए जिन्हों ने मुझे इस प्लान को दिखाया था और उन्होंने यही बोला था मास्टर तुम तो फस गए मुझे तो बड़ी गुस्सा आई कि मुझे जुएन भिकर आया और बोला है कि तुम फस गए और नहीं तो कह रहा है कि मुझे इस काम को नहीं करना है तुझे करना है तो कर लेना दिमाग में तो आया कि बहुत कुछ कह दू लेकिन क्यों कहूं एक सैर के मादम से आपको इस बात को कहना चाहूंगा एक सैर उनके बारे में बता सकती है कहा गया है क्या गिला उन हवावों से क्या गिला उन हवावों से उनके चिराग में तिल ही कम था जब उनको समझदारी होती तो वो मुझे जॉइन करके क्यों इस काम को छोड़ते लेकिन मुझे समझदारी थी कि ये वर्क कैसा है ये मुझे कहा लेकर जाएगा अगर हम इसके साथ होंगे तो ये कितनी दूरी तक मुझे पहुचाएगा मैंने उनकी परवाह नहीं करी और अपने काम को करना सुरू कर दिया रिजन क्या था सिनियर अगर छोड़ देगा तो ट्रेनिंग होगी नहीं होगी मेरे साथ भी ऐसा हुआ लेकिन मैंने जब काम करना सुरू किया तो दोस्तों मेरे पहले ही हफ्ते में पांच लोगों को जोईन कराया पांच लोगों को जोईन कराया लेकिन पांच के बाद छे महिने बाद कोई सेल नहीं आई थी पांच के बाद छे महिने कोई सेल नहीं आई थी सोने पर आप मजबूर हो जाएंगे कि आईकार ये काम कैसे हो रहा था कि पांच सेल के बाद छे मैंने बाद कोई सेल नहीं आई लेकिन हम दिन रात काम कर रहे थे कोचिंग भी बंदो चुकी थी घर में खाने को लाले पड़ चुके थे रिजन था हमारे बच्चे भी थे उस समय लेकिन हमने इस काम को छोड़ा नहीं किया एक टाइम तो मेरे साथ ऐसा आया दोस्तों कि मैंने इस सिक्योर लाइब को छोड़ने पर बिल्कुल दिमाग में बन गया कि अभी सिक्योर लाइब को छोड़ दूँगा बहुत एक दम बिल्कुल फॉस्टली हमने डिसीजन ले लिया कि अभी सिक्योर लाइब को छोड़ दूँगा चुकि कब तक मेरे बच्चे भूखो रहेंगे परिवायर की माली आलत थी घर में खाने नहीं बन पाते थे समय से लेकिन कभी कभी हम सीनियर नहीं हमें जूनियर भी मोटिवेट करता है और वो जूनियर हमें आज वो मेरे लिए भगवान है अगर वो जूनियर मुझे उस टाइम मोटिवेट नहीं किया होता तो साहाद हम यहां पर नहीं होते उस जुनियर ने मुझे मोटिवेट किया कि सर जी, अभी हमने तो क्या काम किया 6 महीने काम किया है न High School थोड़ा और काम करेंगे हमने का यार, जुनियर जब इस तुरा का जजबा लिया तो मुझे तो करना इस जी बहुत से करना सुरू कर दिया है उसी टाइम है उनों एक अपने गेस्ट को लाए और बोले कि सरजी इसकी ट्रेनिंग करना रहनी है कहां पर किया जाए हमें कहें कि कहां पर किया जा आजificación हम होटल कुछ भी तो बेवस्था करिए, हमका, हाँ, एक बेवस्था है कि मेरे मित्र की एक मारुती है, उसी मारुती में बैठ के प्लान सो कर देते हैं, अब मित्र की मारुती आई, मैं और वो मेरे जुनियर दोनों आदमी बैठ गए, अगल बगल बीच में गेस्ट को बैठा दिये, चैनल की मेरे लेना सुरूल, जब मैं, मुझे पसीन आ जाता था तो मैं कता था संझी थोड़ा मैं पानी पीलूं, आप ट्रेनिंग कर लो, तो जब उनको पसीन आता था, संझी थोड़ा आथ देख लीजिए, में पानी पीके हाता हूं,लास्ट में जब 48 लैक का फीकर उस तो जबाब यही था, आज वादमी बहुत याद आता है, हमको बार बार याद आता है, वो आदमी, तो दोस्तों हमको ये मसक्कत करनी पड़ी, हमने उच टाइम भी मेंद किया, एक और कड़वा सत्य उसमें है, कि हमारा जो भी काम हो रहा था, जो भी, वो जो सारा काम हुआ, वो एक लेग में ही हो रहा था, लेकिन 17 महीने तक हमने अपने खर्ज को कैसे चलाया, अपने परिवार को कैसे चलाया, उस दोरान अपने बिजनस को हम करते रहे, करते रहे, 17 महीने के अंदर लगबग 800 की टीम हो चुकी थी, हम उसको मैनेज भी करते थे, उसके हॉल को भी सब करते थे, और अपने को भी मेंटेन करते थे, ये कैसे संभव था, हम अपने 3 लाग कर्ज को और बढ़ाते चले जा रहे थे, बस एक सपना दिख रहा था, एक सपना बना था, जो कि नहीं यहां से ही पूरा होगा, और स्योर पूरा होगा, लेकिन मेरे घर से ही ऐसा लेगा, दो-तीन अजार रुपे कमा लेगा, पहले सीखना है, हमें घर से बढ़ाई आएंगी तो बाहर की बढ़ाओं को भी पार कर सकते हैं, दोस्तों, हमारा सफर बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, बहुत सारी दिक्कते आएं, एक प्राबलम में और आपको बता देता आया है, बहुत आगे बढ़ाया है, उनका इतना सरेय है कि आज मैं फिर से दुबारा एंटरी किया हूँ, आज पूरे एक वर्स बाद मैं फिर से एक नेटवर्क में अपने आया हूँ, और मैं आपको पूरी आसा के साथ काता हूँ, कि आज जहां भी आप मुझे बुलाना चाहें बुला सकते हैं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, कोई प्रावलम नहीं है, दोस्तों, मैं कह रहा था, कि हमारी टीम को उन्होंने समाला ही नहीं, बहुत आगे बढ़ाया, उस दोस्त का नाम, उस एस्सेट का नाम मैं नहीं भूलना चाहूँगा, जिसने मुझे डिमोटिवेशन के समय मोटिवेट किया, उस व्यक्ति की जो खास फहचान है, वो यही है, कि वो, चाहें किसी भी टीम का बंदा हो, वो पूरे सेक्योर लाइप की बात को मैं कर रहा हूँ, केवल अपनी ही टीम नहीं, पूरी सेक्योर लाइप, वो चाहें उसकी पेरलल ना राइन हो और चाहे किसी की भी टीम हो वो बंदा सब के साथ कॉपरेट करके स्थोक्र 2020 साथ काम करता है जाया वो किसी की भी टीम हो सब से उस डोस देखति की खास पहचान है कि दूसरी चीज वो भीक्ति जब मेरे जैसे आदमी को मैं सीनियर था उस आदमी का मुझे 2-2-8 होने से बचाया, मुझे इस काम को छोड़ने से बचाया, तो वो इंसाम आपको कितना सवयोग देगा, सोचने की बात है, लोग कहते हैं कि सीनियर से लग सीखते हैं, लेकिन मैं कहता हूं यहां पर कि जुनियर से भी सीखा जा सकता है, दोस्तों उस डाउन लाइन की वैसे, आज मैं डाइमन्ड हूं, डबल डाइमन्ड की तरफ दिरे दिरे बढ़ रहा हूं, लेकिन धीरे दिरे नहीं, आज के बाद तो रफ्तार बहुत काभी तेज हो जाएगी, यह भीड बता रही है, तो दोस्तों, आज उस पर्सन का दिन है, जिसने मुझे बहुत सम्हाला, मेरे निट्वर्क को बहुत सम्हाला, पर्सन के स्वागत में आप बिलकुल खड़े हो जाएगे, मिस्टर संजीव, मिस्टर संजीव फ्राम गाजिपूर, करा है,